हे विनर्स, वाग्भट जी ने अष्टांग हृदयम में अच्छे स्वास्थ्य और सेहत की परिभाषा के लिए सिर्फ एक ही शब्द कहा है, समभाव। जिसके दोष समभाव में रहेंगे, दोष यानी वात, पित्त और कफ अगर बैलेंस हैं तो इन्हें ही समभाव कहा गया है, और इन्हीं का संतुलन अगर बिगड़ जाए तो शरीर में किसी भी और कई रोगों की उत्पत्ति ये कर सकता है। अच्छा, वात, पित्त और कफ को बैलेंस किया अगर हमने तो हमारा जो शरीर है उसका बल बढ़ेगा, उसकी सुंदरता बढ़ेगी, उसकी आभा बढ़ेगी, ओजस बढ़ेगा, तेजस बढ़ेगा, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ेगी और निरोगी जीवन मिलेगा। और श्री rajiv dixit ji ने वाग्भट्ट जी के सूत्र बताते हुए कहा था कि जिसका वात, पित्त और कफ संतुलित रहता है उसको जीवन में, जीवन में कभी बीमारी नहीं आती है। तो हेल्दी रहने के लिए इनका बैलेंस में रहना बहुत ज्यादा जरूरी है। अब कैसे करेंगे ये मैं बताता हूं। बॉडी के हर एक ऑर्गन को यही तीनों एनर्जीज जो हैं वो रेगुलेट करती हैं। देखो, प्रकृति ने ऐसी बहुत सी चीजें हमें दी, कोई वात को अच्छा करके रखेगी, कोई पित्त को, कोई कफ को, लेकिन प्रकृति में ऐसी बहुत ही कम चीजें हैं जो वात, पित्त और कफ तीनों को यानी त्रिदोष को अच्छा करेंगी। वही सब आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। सब कुछ बताऊंगा, मुद्रा बताऊंगा, रसायन बताऊंगा, हर्ब्स बताऊंगा, प्राणायाम बताऊंगा। बहुत ज्यादा ध्यान देना, आपकी सेहत को ब्यूटिफाई करने की जर्नी को शुरू करते हैं। तो सबसे पहली चीज ayurveda में जिसको संजीवनी बूटी से कंपेयर किया गया है, क्या आप जानते हैं? जो हमारे वात, पित्त और कफ यानी त्रिदोष के संतुलन को बना करके रखती है वो है गिलोय। इसे त्रिदोषाग्ना भी कहा गया है। इसे किसी भी फॉर्म में ले सकते हैं। इसका चूर्ण लें तो बहुत बढ़िया, इसका काढ़ा लें तो बहुत, अगर इसका आपको स्टेम मिल जाए, लीव्स मिल जाए, पत्ते मिल जाए, या जो इसकी डंडी होती है वो मिल जाए, उसको काट करके आप पानी में जो है उबाल दीजिए और पानी जब वो आधा रह जाए तो उसको छान करके उसका काढ़ा बन जाता है, उसको पी लें। इसकी जो है घनवटी भी आती है, गोलियां भी कई तरह की आती हैं, वो भी ले सकते हैं। ये हमारी बॉडी के कई सारे इम्बैलेंसेस को, इम्बैलेंसेस को ठीक करती है। अगर किसी भी तरह का बॉडी में पेन है उसको दूर करती है। किसी को भी जोड़ों का दर्द हो उसको दूर करती है। हमारी बोन्स को स्ट्रेंथन करती है। डायबिटीज के ऊपर बहुत बढ़िया काम करती है। ओबेसिटी को कम करती है। ब्लड का प्रॉपर सर्कुलेशन करती है। TLC, DLC, white blood cells, red blood cells, platelets, यानी पूरे के पूरे ब्लड को बैलेंस करती है। यूरिक एसिड पे काम करता है। शरीर से टॉक्सिन्स को बाहर निकालती है गिलोय। ब्लड को प्यूरिफाई करती है। बैक्टीरिया से भी लड़ने की पावर देती है। लिवर के लिए बहुत ही फायदेमंद है। और ayurveda में इसको प्राकृतिक ज्वरनाशक कहा गया है, जिसका मतलब यह है कि चाहे वो डेंगू हो, स्वाइन फ्लू हो, मलेरिया हो, किसी भी तरह जानलेवा बुखार के ऊपर भी उसके लक्षणों को कम करने में बहुत काम करती है। And it is a powerful immunity booster. कोई भी बीमारी आएगी तो इम्यूनिटी फट से उसके ऊपर काम कर पाएगी। ये निर्दोष है। सर्दियों में इसको गुनगुने पानी में पिएं, गर्मियों में आप इसको उबाल लीजिए, उबालने के बाद इसको ठंडा कर लीजिए और फिर आप इसका सेवन कर सकते हैं। तो गिलोय सिर्फ एक जड़ी बूटी नहीं है, बल्कि इसको संजीवनी किन्हीं कारणों से बोला गया है। तो महीने में सिर्फ तीन दिन के लिए लगातार अगर आप इस गिलोय का प्रयोग करते हैं तो बहुत सी चीजों से आप छुटकारा पा लेते हैं। और स्पेशली जब चेंज ऑफ सीजन होता है, सर्दी आती है, गर्मी आती है, उस टाइम पर तो सिर्फ तीन दिन, महीने में तीन दिन का कोर्स अगर आपने इसका कर लिया, अगर कोई दिक्कत नहीं है तो इसको जरूर कीजिए।
आपको बहुत अमेजिंग बेनिफिट्स देगी। नेक्स्ट, हमारे बहुत से रोगों को खत्म कर सकती है और हमारे त्रिदोष को बैलेंस कर सकती है समान मुद्रा। इसको पंचतत्व संतुलन मुद्रा और त्रिदोष नाशक मुद्रा भी कहा जाता है। ये हमारी समान वायु जो हमारे शरीर के अंदर होती है उसको संतुलित करती है। इसके लिए हमको आराम से सुखासन में बैठ जाना होता है। बस ध्यान रहे कि आपकी स्पाइनल कॉर्ड बैठते हुए सीधी रहे। इसमें अपने हाथों की चारों उंगलियों और अंगूठे के आगे के हिस्से को मिलाकर ऊपर की तरफ कर लें और आपको ध्यान रखना है कि चारों उंगलियां अंगूठे के आगे के भाग से टच हो। इसको जोर से दबाना नहीं है, बिल्कुल सॉफ्टली रखना है। इसकी डायरेक्शन ऊपर की तरफ रखकर बैठ जाना है और अपनी सांसों पर ध्यान देना है। ऐसे बनती है समान मुद्रा। मेटाबॉलिज्म बढ़ जाता है, लिवर को हेल्दी रखती है ये मुद्रा और त्रिदोष नाशक तो है ही। और ये आपकी कंसंट्रेशन पावर को भी बहुत ज्यादा इंप्रूव करती है। जब हम इसे शुरू करें तो तीन मिनट से स्टार्ट करना है और धीरे धीरे पंद्रह मिनट तक आपको लेकर के जाना है। अब आप कहोगे ये कौन सी बड़ी बात है, तीन मिनट करके देखो तो आपको पता लगेगा कि शरीर का बहुत सारा जोर यहाँ पर, यानी पूरा ध्यान हमारा यहाँ केंद्रित हो जाता है जब हम इस मुद्रा को करते हैं और बिल्कुल मन एकाग्र हो जाता है, विचार शांत हो जाते हैं, रिलैक्सेशन मिलती है, पंच तत्वों के साथ हमारा कनेक्शन स्ट्रांग हो जाता है। बस ध्यान रखने वाली बात यह है कि इसको अगर हम सुबह खाली पेट करेंगे तो हमको सबसे ज्यादा बेनिफिट्स इसके मिलेंगे। देखो, मुद्राओं में बहुत बड़ी ताकत है और जल्दी ही इस पर एक डिटेल वीडियो लेकर के आऊंगा आपके लिए, जुड़े रहना मेरे साथ। अब ayurveda के अनुसार अगर आपकी बॉडी के सभी दोष वात, पित्त और कफ बैलेंस हैं तो आपको कभी कोई बीमारी नहीं हो सकती। और इनको बैलेंस करने के लिए ayurveda में कुछ रसायन लेने की भी सलाह दी जाती है। रसायन का मतलब होता है कि रस को प्राप्त करने का वो तरीका जिससे शरीर अपना ओजस और तेजस बढ़ा सके। रसायन से मिलने वाला जो रस है ये हमारे शरीर में सभी धातुओं की पूर्ति करता है, जिससे हमारा शरीर निरोगी बना रहता है। और ayurveda के ये रसायन न सिर्फ बीमारियों से लड़ने की शक्ति देते हैं बल्कि हमारी प्राण ऊर्जा को भी बढ़ाते हैं। तो कौन से रसायन से सबसे ज्यादा बेनिफिट्स हमें मिल सकते हैं जो हमें स्वस्थ रख सके, हमारे दिल को स्वस्थ रख सके, हमें हमेशा रोग मुक्त रख सके और साथ ही वात, पित्त और कफ को भी संतुलित रख सके। जैसे एक रसायन है महर्षि ayurveda का अमृत कलश, जिसको सुपर रसायन भी कहा गया है। इसमें है आंवला, दशमूल, हल्दी, सफेद चंदन, हिरितका, अश्वगंधा, शंखपुष्पी, गिलोय, सफेद मूसली, ऐसे तिरेपन तिरपन हर्ब्स इसमें यूज होते हैं। और इसकी बहुत सारी जड़ी बूटियां तो जो हैं हिमालय में पाई जाने वाली बहुत ही रेयर जड़ी बूटियां हैं, जो कि हमारी हेल्थ, वाइटैलिटी और लॉन्जेविटी के लिए बहुत ही जरूरी है। साथ ही हमारे लिम्फोसाइट, जो कि एक टाइप का वाइट ब्लड सेल है जो इम्यूनिटी को बढ़ाता है, उसकी एक्टिविटी को ये बढ़ा देता है। माइक्रोफेजेस, जो कि बैक्टीरिया किलिंग के सेल्स होते हैं, उनकी परफॉर्मेंस को बढ़ा देता है। ये हमारे फ्री रेडिकल्स को न्यूट्रलाइज करता है, जिससे प्री मैच्योर एजिंग जो है, जल्दी जो लोग बूढ़े हो रहे हैं वो रुक जाती है, यूथफुलनेस बनी रहती है। ये सीजनल एनर्जी एलर्जीज पे भी बहुत इफेक्टिवली काम करता है, बॉडी को डिटॉक्सिफाई करता है, माइंड को बैलेंस करता है और फिजिकल एंड मेंटल स्ट्रेस को कम करता है। और सबसे बड़ी बात, ये अमृत कलश आपके हार्ट के लिए भी किसी अमृत से कम नहीं है।
क्योंकि ये हार्ट में होने वाली कई दिक्कतों से हमें बचा सकता है। ये क्लिनिकली प्रूवन भी है। Maharishi Amrit Kalash पर 79 से भी ज्यादा रिसर्चेज हो चुके हैं और ये researches immunity, heart health, ageing, mental health, इन सब कैटेगरी में हुई हैं, जो ये बताती हैं कि रोज अमृत कलश लेना हम सब के लिए कितना फायदेमंद है। अमृत कलश का एक शुगर फ्री वर्जन भी अवेलेबल है जो स्पेशली डायबिटिक लोगों के लिए बनाया गया है। अब इसे लेना कैसे है? अमृत कलश जो है ये एक दो पार्ट का फॉर्मूला है, ambrosia tablet and nectar paste. हल्के गर्म पानी या हल्के गर्म दूध के साथ 10 ग्राम अमृत कलश नेक्टार पेस्ट लेना होता है और आधे घंटे का वेट करने के बाद फिर एक अमृत कलश एम्ब्रोसिया टैबलेट लें। इस डोज को सुबह और शाम खाली पेट लेना है और दोनों वक्त रोज इसे रेगुलरली लेना है। एंड इससे कोई भी पर्सन ले सकता है, कोई भी। तो इसको buy करने के लिए इसके सभी लिंक्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, जरूर चेक करना। नेक्स्ट, त्रिदोष नाशक पावरफुल औषधि ये है एलोवेरा। वात पित्त और कफ का संतुलन बनाता है एलोवेरा। कई कंट्रीज में तो इसका नाम ही वंडर प्लांट रखा गया है। It is rich in nutrients, हमारे डाइजेशन को बहुत ज्यादा इंप्रूव करता है। इनफैक्ट ये हमारी इम्यूनिटी को भी बहुत ज्यादा बढ़ाता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती हैं जो किसी भी तरह का शरीर में घाव हो उसको बड़ी जल्दी भरने में काम करती हैं। डेंटल प्लाक अगर हो जाता है ना कई लोगों को, ओरल केयर की जरूरत होती है, एलोवेरा बहुत बढ़िया काम करता है उसमें। कॉन्स्टिपेशन की जिन लोगों को प्रॉब्लम होती है उससे बहुत अच्छा निजात दिला सकता है। हमारी स्किन की क्वालिटी को इंप्रूव करता है, रिंकल्स जो पड़ने लगते हैं जल्दी एज में उनको कम करता है। हमारे हेयर की ग्रोथ के लिए बहुत अच्छा है। जिनको ब्लड शुगर लेवल बढ़ा रहता है उसको भी रेगुलेट करता है। महीने में सात दिन, सिर्फ सात दिन एलोवेरा लें, ज्यादा नहीं लेना होता क्योंकि इसके अंदर जो लेक्सेटिव प्रॉपर्टीज होती हैं उनके कारण अगर हम ये ज्यादा लें तो लूज मोशन जैसी कंडीशन कई लोगों को कर सकता है और स्टमक क्रैम्प्स भी आ सकते हैं। तो मंथ में, एक महीने में सात दिन लो, गुनगुने पानी में सुबह सुबह लो, आनंद आ जाएगा और त्रिदोष बैलेंस होगा, वो फ्री है। नेक्स्ट, हमारे त्रिदोष को बैलेंस करते हैं प्राणायाम। प्राणायाम को त्रिदोष नाशक कहा गया है। हमारे शरीर की 95% बीमारियों का काल होता है प्राणायाम। आपके प्राण में सारे दोषों का नियंत्रण छुपा होता है और अगर उन प्राणों को आयाम दे दिया जाए तो वो सभी दोषों का नाश कर सकते हैं। पर जब भी कोई बीमारी हमें आती है ना तो एक ही दम से होती है, है ना? नहीं, वो पता एकदम से चलती है पर होने में काफी समय लगा होता है, तो उसे ठीक करने में भी तो टाइम लगेगा। हमारी एक्सपेक्टेशंस क्या होती हैं कि जैसे गोली खाई एकदम से सिरदर्द ठीक, वैसे वो ठीक भी नहीं होता है, बस माइंड से उसका कनेक्शन जो है टूट जाता है। किसी और वीडियो में खैर इसके बारे में बात करेंगे। तो एक दिन हम कई बार प्राणायाम करते हैं और लगता है कि ज्यादा कुछ तो फर्क लग नहीं रहा, तो लोग उसे छोड़ने लगते हैं या गलत तरीके से करते हैं और ये कहते हैं कि हाँ मुझे तो इससे कोई ज्यादा फर्क पड़ नहीं रहा। पर एक्चुअल में अगर आप पेशेंस से और सही तरीके से प्राणायाम करें तो आपको कभी डॉक्टर के पास नहीं जाना पड़ेगा। आप देखो हमारी पूरी बॉडी मसल के लिए, कोई you know biceps के लिए, ट्राइसेप्स के लिए सब एक्सरसाइज कर रहे हैं, लेकिन अंदर जो इतने सारे ऑर्गन हैं उनको भी तो एक्सरसाइज की जरूरत है, उनके ऊपर भी तो काम किया जाना चाहिए। और उनके ऊपर काम करता है प्राणायाम, जो हमारे प्राणों को आयाम देता है, जो हमारी श्वास चल रही है उसके साथ कई पॉस्चर्स मिलकर के हमारे पूरे प्राण को बदल देते हैं। और अगर हमने अपने प्राण को कंट्रोल कर लिया, हमारे प्राण आयाम में सही तरीके से आ गए, तो ये वात पित्त और कफ को संतुलित करते हैं और उसके साथ ही हमारे शरीर को निरोगी और हमको दीर्घायु बनाते हैं। प्राणायाम एक कंप्लीट डिटेल वीडियो इसके ऊपर बनाया हुआ है, अगर नहीं देखा तो जरूर देखना। और अगर देखा है और इसको देखने के बाद आपने प्राणायाम शुरू किया, या कभी भी आप प्राणायाम आपने शुरू किया आप उसको करते हैं, तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि बहुत सारे लोग सिर्फ वीडियो नहीं देखते, कमेंट्स भी पढ़ते हैं और आपके कमेंट्स उनके लिए ए, एक प्रेरणा का काम करते हैं। उनको भी लगता है कि हाँ हमको इनसे बेनिफिट हो सकता है, तो कमेंट ज़रूर करना। लेकिन मैं यहाँ पर आपको रिकमेंड यही करूंगा कि आप इस वीडियो को देखिए और इसको देखने के बाद इन सभी प्राणायाम जो इसमें बताए हैं इनको कीजिए। आपका 10-15 मिनट का समय लगेगा। अरे निकाल लो यार, अपनी ज़िंदगी के लिए सेहत से बड़ी कोई चीज़ नहीं है। और ये प्राणायाम आपके इंटरनल पूरे ऑर्गन्स को बैलेंस कर देते हैं, आपके वात पित्त और कफ को संतुलित करते हैं, रोग दूर भागने लगते हैं। तरीके से अगर आपने इसको किया, मुझे प्रॉमिस करके जाना वीडियो के साथ ही कि आप इनको जरूर शुरू करोगे। नेक्स्ट, अष्टांग हृदयम में वाग्भट जी ने क्या कहा है? वाग्भट जी ने कहा है कि बहुत कम ऐसी चीजें हैं प्रकृति में जो वात पित्त और कफ तीनों को एक साथ ठीक कर सकती हैं। तो अगर हम चाहते हैं कि जितना चाहिए उतना वात रहे, जितना चाहिए उतना पित्त रहे, जितना चाहिए उतना कफ रहे, तो उसके लिए उन्होंने 7000 सूत्र लिखे हैं इस किताब में, अष्टांग हृदयम में। उसमें सबसे महत्वपूर्ण सूत्र और सबसे पहला सूत्र है भोजनांते विषम वारी। भोजन के अंत में जो जल है वो विष के समान है। तो नोट करना, कहीं आप खाने के बाद पानी तो नहीं पीते हैं? हाँ, अगर उसके बाद एक आधा घूंट गर्म पानी, गुनगुना पानी ले रहे हैं तो वो चल सकता है। खाने के बीच में एक घूंट, सिर्फ एक सिप अगर पानी ले रहे हैं, किसी चोकिंग की वजह से, ड्राई है उसकी वजह से, तो चल सकता है। लेकिन खाने के बाद, खाना खत्म करने के 45 मिनट्स तक, मतलब वैसे तो 60 मिनट की सलाह दी जाती है कि अगले एक घंटे तक पानी बिल्कुल नहीं पीना होता। जो लोग खाने के साथ या खाने के बाद पानी पीते हैं उनके त्रिदोष जो हैं वो इम्बैलेंस हो जाते हैं। और हाँ, आखिरी चीज बताऊं उससे पहले आपने मुझे ये भी जरूर कमेंट करके बताना है कि इनमें से कितनी चीजों को, जरूरी नहीं है आप सब करो, लेकिन किस किस चीज को आप आज के बाद फॉलो करने वाले हो। मैंने कहा ना, आपके कमेंट्स जो हैं बहुत लोग पढ़ते हैं, और एक अच्छा किया हुआ प्रयास, खाली मेरा वीडियो बनाना ही एक प्रयास नहीं है, आपका कमेंट करना भी एक बहुत खूबसूरत अभिव्यक्ति है आपकी, जिसको लोग पढ़ करके अपनी जिंदगी में इंस्पिरेशन लेते हैं, प्रेरणा लेते हैं। जरूर बताना कि कितनी चीजों को और किस किस चीज को आप आज से फॉलो करने वाले हो और किस किन चीजों को आप ऑलरेडी फॉलो कर रहे हो। सबसे आखिरी चीज जो हमारे वात पित्त और कफ को बैलेंस करती है, ये एक थेरेपी है।
देखो, हमारे प्राण जो हैं वो बहत्तर हजार नाड़ियों के थ्रू चल रहे हैं। हमारे पूरे प्राणों को रेगुलेट करती हैं बहत्तर हजार नाड़ियां, और उनका जो स्टिमुलस पॉइंट होता है ये हमारे हाथों में, हमारी हथेलियों में होता है। अब हाँ, इसके चार्ट्स बहुत से अवेलेबल हैं, लेकिन हमारे लिए थोड़ा सा ढूंढना इसको मुश्किल है। तो एक बहुत खूबसूरत थेरेपी डिजाइन की गई जिसको कहा गया क्लैपिंग थेरेपी। एक तो ये बढ़िया है, माहौल बढ़िया हो जाता है। और आप देखो कि हमारे जितने पूर्वज थे उन्होंने हर एक कीर्तन में, आरती में, सब जगह क्लैपिंग को इंक्लूड किया। वो जानते थे कि हम जितना बाहर बैठे भगवान को प्रसन्न कर रहे हैं, उससे ज्यादा ये करके हम अपने अंदर बैठे भगवान को प्रसन्न कर रहे हैं। तो मैंने इस वीडियो में बहुत क्लियरली आपको बताया है कि क्लैपिंग थेरेपी क्या है, ये कैसे करनी है, क्या इसका सही तरीका है। अगर आप इसको जानना चाहते हैं और आपकी हेल्थ के लिए अगर आपके पास थोड़ा सा समय हो तो इस वीडियो को जरूर देखना। और अगर आप मेरे लेटेस्ट वीडियो को देखना चाहते हैं तो इस वीडियो में मिलते हैं। और हाँ, अंत में यही कहना चाहूंगा कि खुश रहिए, सेहत पर ध्यान दीजिए, इससे बड़ी दौलत और कोई नहीं है। अच्छी सेहत से बड़ा दोस्त भी कोई नहीं है। तो stay happy, stay healthy and stay blessed always. और हाँ, अमृत कलश को जरूर चेकआउट कीजिएगा, इसके सभी लिंक्स डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं।